हेलो फ्रिंट्स आपकी साथ शेयर कर रहे हूँ बहुत इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं जीस्टी आर वन और जीस्टी आर थीवी की लेट फी माफ की गई है लेकिन साथ ही साथ एक कंडिशन इंपोस की गई है जो कि हम इस वीडियो में जानेंगे और ये भी जानेंगे कि अगर वो कंडिशन फुल्फिल नहीं होती है तो लेट फी आपकी कब से होगी चार्च तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि सभी इंपोर्टेंट अपडेट्स आप तक पहुचते रहें तो मैं आपके सामने ओपन करी हूँ ये जीस्टी की इंपोर् कनफर्ट बाइ सेक्शन 128 तो सेक्शन 128 की पावल यूज करते हुए गोर्नमेंट ने ओन दे रीकमेंडेशन अफ गोर्नमेंट अफ इंडिया एक नोटिफिकेशन को अमेंड किया है जो की नोटिफिकेशन है चार बटे 2018 जो 23 जन्वरी 2018 को इशु की गई थी तो उस इशु की गई थी चार बटे 2018 उसके थर्ड प्रोवाईजो में एक और प्रोवाईजो जो है इंसर्ट किया गया है और वो प्रोवाईजो कहता है दे माउंट ओफ लेट फी पेबल अंडर सेक्शन 47 ऑफ दी एक्ट सेक्शन 47 के अंदर जो लेट फी पे की जाती है शेल स्ट for the month of March, April, Mai. तो March, April और Mai के लिए वो लेट फी जो है माफ की जा रही है for the quarter ending 31st March 2020 साथ ही साथ जो quarter end हो रहा है 31 March 2020 को उस quarter के लिए भी लेट फी जो है माफ की जा रही है for the registered person who fail to furnish the details of outward supply of the sad period in form G-SER1 by the due date but furnish the sad detail in form GSTR1 on or before 30th June of 2020 तो अगर आप 30 June 2020 तक अगर आप monthly filers हैं अगर आप monthly filer है को आप GSTR1 को monthly file करते हैं तो आपके लिए March, April और May की जो GSTR1 है उसकी late fee wave of कर दी जाएगी अगर आप 30 June 2020 तक अपनी GSTR1 को file कर लेते हैं तो साथ ही साथ जो quarter ending है 31 March जो अगर आप quarterly filer है quarterly GSTR1 file करते हैं तो 31 March 2020 का जो quarter end हो रहा है अगर आप उसको GSTR1 को late file करते हैं 30 June 2020 तक कर देते हैं file तो आप से किसी प्रकार की कोई late fee charge नहीं की जाएगी यहाँ पर जो quarter ending है 31 March 2020 उसकी GSTR1 को file करने की date है 30 April अगर आप 30 April तक नहीं file कर रहे हैं और उसे 30 June तक file कर देते हैं तो कोई late fee आप से charge नहीं की जाएगी लेकिन अगर आप 30 June के बाद file करते हैं यहाँ पर ध्यान दीजिए का बहुत ही important यह concern रहता है अगर आप 30 June के बाद file करते हैं मान लीजे आपने 1 July को अपनी return file की है तो आपके उपर जो late fee है वो कब से लगनी शुरू होगी जो quarterly filers हैं जिनके लिए due date 30 April थी तो आपके लिए late fee जो है वो एक मई से लगनी start हो जाएगी यानिकि एक मई से लेकर और जो है एक जुलाई तक आपके उपर late fee लगा दी जाएगी इसी तरीके से अगर आप monthly filers हैं अगर आप मार्च मंत की हम बात करते हैं तो मार्च के लिए अगर आपको 11 April तक अपनी return file करनी होती है लेकिन 30 June तक आप अपनी return file कर सकते हैं अगर आपने 30 June तक अपनी return file नहीं की है और एक जुलाई को अपनी return file कर दी है तो 11 April जो आपकी due date थी 11 April से लेकर एक जुलाई तक आपके उपर late fee जो है लगा दी जाएगी तो late fee की calculation आपको समझ आ गई होगी कि कब से की जाएगी उसी प्रकार चलिए बात करते हैं GSTR 3B की तो उसके लिए मैंने आपके सामने open की है notification number 32 जो की 3 April को की गई है issue notification number 32 कहती है in exercise of power conferred by section 128 तो section 128 की power use करते हुए government ने जो है on the recommendation of council make the following amendment in the notification number 76 by 2018 तो एक notification आई थी 76 बटे 2018 जो की 30 दिसंबर को आई थी तो उस notification के अंदर जो है central government ने कुछ changes किये हैं in the second notification यानि कि जो notification आई थी 76 बटे 2018 after the second proviso तो second proviso जो उसका था उसमें इन्होंने एक और proviso जो है insert किया है क्या insert किया है यहाँ पर GSTR 3B की late fee माफ करने की बात की गई है तो चलिए इसकी conditions एक बार देख लेते हैं taxpayer having turnover more than 5 करोड in preceding financial year अगर पिछले financial year में आपका turnover 5 करोड से ज़ादा है तो February, March और April की जो return है वो अगर आप 24 जून तक file कर देते हैं तो आपके उपर किसी तरह की कोई late fee charge नहीं की जाएगी लेकिन अगर आप 24 जून के बाद file करते हैं माल लीजे कि आपने 25 जून को file की है और आपके लिए February के लिए जो due date थी वो थी 20 March अगर आपने 20 March से 24 जून तक अपनी return file कर दी तो किसी प्रकार की कोई late fee आपसे charge नहीं की जाएगी लेकिन अगर आपने 25 जून को file की है एक भी दिन late file की है तो जो February के लिए आपकी due date थी 20 March तो 20 March से लेकर 25 जून तक आपके उपर late fee लगा दी जाएगी तो आपको बड़े ध्यान से इस चीज को समझना है कि जो late fee होगी वो आपकी due date से calculate की जाएगी अब बात आती है second category की taxpayer having aggregate turnover more than 1.5 करोड but up to 5 करोड अगर आपका turnover 1.5 करोड से 5 करोड तक का है तो ऐसे case में आपक GSTR 3 भी है वो अगर आप 29 जून तक फाइल कर देते हैं यानि कि due date के बाद भी आपको time दिया जा रहा है अगर आप 29 जून तक फाइल कर देते हैं तो किसी तरह की कोई late fee आप से charge नहीं की जाएगी अगर आप एक दिन भी late कर देते हैं तो आपके उपर जो late fee लगाई जाए कर और जिस दिन आप file कर रहे हैं तब तक लगा दी जाएगी अपरिल के लिए आपको time दिया गया है 30 जून का 30 जून तक आपको करनी है file लास्ट अब बात आती है कि अगर आपका turnover up to 1.5 करोड है तो फरवरी के लिए आपको date दी गई है 30 जून अगर फरवरी की return आप 30 जून तक file कर देते हैं उसी प्रकार अगर March की return जो है आप 3 जुलाई तक file कर देते हैं और April की return आप 6 जुलाई तक file कर देते हैं तो आपके उपर किसी भी तरह की late fee charge नहीं की जाएगी तो दोस्तों यह important जो चीज आपको ध्यान में रखनी है कि आपको यह जो dates दी गई है यह extended time जो दिया गया है आपको उसी के बीच में अपनी return file करनी है अगर आप एक दिन भी late कर देते हैं तो ऐसे cases में आपके उपर due date से late fee applicable रह जादा है उनके दिए GSTR 3B की date extend नहीं की है 15 दिन का relaxation दिया गया है 15 दिन जो है आपके उपर interest charge नहीं किया जाएगा और 15 दिन के बाद 24 जून तक आप से 9% के rate से interest लिया जाएगा लेकिन 24 जून के बाद अगर आप अपनी return file करते हैं तो due date से लेकर उस date तक मान लीजे आपन 18% interest वसूल किया जाएगा इससे related video मैंने upload की है आप reference के लिए उस video को देख सकते हैं बहुत important information है ये आपको miss नहीं करनी है और बाकी लोगों को भी aware करना है ताकि उनसे किसी भी तरह की कोई mistake ना हो और किसी का नुकसान ना हो चलिए इस video को कर रही हूँ मैं close thank you for watching